नमस्ते साथियों, आप सभी लोग कैसे हैं? और आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं भारतीय राज्य व्यवस्था यानी कि indian polity का नेक्स्ट चैप्टर, चैप्टर 20। और इस चैप्टर में मैं आज आपको मंत्रिपरिषद और प्रधानमंत्री दोनों के बारे में बताऊंगा। प्रधानमंत्री होता है, उसका जो हेड होता है और उसकी एक मंत्री परिषद होती है जो उसके आसपास रहती है। उस सारी चीज़ों को आज हम डिटेल में बात करेंगे। तो मैं एडवोकेट अचिंत उपाध्याय स्टार्ट करता हूं भारतीय राज्य व्यवस्था यानी कि indian polity का चैप्टर नेक्स्ट, जो आपके लिए अति महत्वपूर्ण होने वाला है। तो दोस्तों, यहाँ पर प्रधानमंत्री और उसकी मंत्रिपरिषद के बारे में मैं आपको पूरा डिटेल में बताने वाला हूँ। कोई भी क्वेश्चन इसमें से कैसा भी आएगा जो बाहर नहीं जाएगा, ये आप विश्वास मान के चलिए, और कहीं से भी आपको किताब को पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। क्योंकि हम जो भी चीज़ ले रहे हैं किताबों में बहुत सारा लिखा हुआ है, तो आपको बहुत सारा नहीं पढ़ना है, सिर्फ एग्ज़ाम निकालना है और आपको नौकरी लेनी है। तो यहाँ पर हम हर चीज़ को क्रमबद्ध तरीके से पढ़ा रहे हैं, ऑर्डरली पढ़ा रहे हैं। अन्य जो वीडियोस बनाते हैं उन्होंने वीडियोस कहीं से उठाई कहीं डाल दी, कोई चटपटा टॉपिक डाल दिया। इस तरह से हम चटपटे टॉपिक को न डालकर बच्चे की जो प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करते हुए शुरू से लेके लास्ट तक संपूर्ण प्रयास कर रहे हैं, जिससे बच्चे को हर चीज़ मिल सके। अगर हम मेहनत कर रहे हैं तो वो मेहनत हमारी बेकार ना जाए, उस विद्यार्थी के पास पूरा मटेरियल पहुंचना ही चाहिए। कुछ चटपटी खबरों को सुनकर मज़े लेकर उससे एग्ज़ाम पास नहीं होता है, जब तक आप क्रमबद्ध तरीके से पढ़ाई न करें। दोस्तों मेरे साथियों, इसमें आज देखते हैं, आज 20वां चैप्टर मैं पढ़ाने जा रहा हूं। तो यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट है ये मंत्रिपरिषद, प्रधानमंत्री और उसके बारे में। ये हमारा चैनल है The Real Study Point. अगर आपने अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आप सब्सक्राइब करेंगे तो हमारे चैनल से जुड़ जाएंगे और आपको जल्दी से जल्दी नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। मैंने यहाँ पर, अ, कमेंट बॉक्स में जो लिंक है वो दे दिया है और नीचे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको लिंक मिल जाएगा। अगर आपको पीडीएफ की मांग है तो वो भी आप लोगों के लिए अवेलेबल है दोस्तों। तो आप निश्चिंत रहें, आपको किसी तरह की कोई कमी हम नहीं होने देंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। Prime Minister and Council of Ministers, अनुच्छेद 74 मीन 74, आर्टिकल 74 के अनुसार राष्ट्रपति को उसके कार्यों के संपादन में सहायता और परामर्श देने के लिए एक मंत्री परिषद होती है, जिसका जो प्रधान होता है वो प्रधानमंत्री होता है।
तो ये आर्टिकल आपको याद रखना है। परंतु क्या होता है, राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद से ऐसी सलाह पर साधारणतया अन्यथा पुनर्विचार करने की अपेक्षा कर सकेगा और राष्ट्रपति ऐसे पुनर्विचार के पश्चात दी गई सलाह के अनुसार कार्य करेगा। तो यहाँ पर राष्ट्रपति के लिए जो एक सलाह होती, मंत्रिपरिषद होती है जिसका हेड प्रधानमंत्री होता है, तो वो अपेक्षा करता है राष्ट्रपति की हमें ऐसी सलाह दी जाए। भारत का प्रधानमंत्री, भारत का मुखिया, भारत के राष्ट्रपति का मुख्य सलाहकार, मंत्रिपरिषद का वह मंत्रिपरिषद का मुखिया तथा लोकसभा में बहुमत वाले दल का नेता होता है। इस समय जो नरेंद्र मोदी की सरकार है, बीजेपी गवर्नमेंट, तो नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री के लिए चुना गया है और वो राष्ट्रपति का मुख्य सलाहकार है, मंत्रिपरिषद का मुखिया है ये, और लोकसभा में बहुमत दल का नेता है, सत्ता जो दल है उसका नेता है। वह भारत सरकार के कार्यपालिका का नेतृत्व करता है, वह अकेले ही मंत्रिपरिषद का गठन करता है कि कॉन्स्टिट्यूट कैसे करना है, किसको क्या पद देना है, कहाँ का मंत्री बनाना है, ये सब प्रधानमंत्री की ही जिम्मेदारी होती है, वही करता है। हालांकि वो सलाह ले सकता है, लेकिन संविधान नहीं कहता है कि वो सलाह लेगा। लेकिन ये बात है कि जब मीटिंग बैठती है अपनी पार्टी की, तो वो पार्टी का अलग कॉन्स्टिट्यूशन है, उनका अलग संविधान है, पार्टी क्या करती है उनकी। लेकिन मैं बात कर रहा हूँ भारतीय संविधान की, तो गठन प्रधानमंत्री ही करता है। राष्ट्रपति मंत्रीगण की नियुक्ति उसकी सलाह से ही करते हैं और मंत्रियों के विभागों का निर्धारण भी प्रधानमंत्री ही करता है दोस्तों। तो यहाँ पर प्रधानमंत्री का जो पद है अति महत्वपूर्ण बताया गया है। आगे मैं एक इम्पॉर्टेंट आपको बात बता देना चाहता हूँ इस प्रश्न की कि किसी न्यायालय में जांच नहीं की जाती है कि क्या मंत्रियों ने राष्ट्रपति को कोई सलाह दी और वो सलाह क्या थी, क्या दी, इस बात की कोई भी जांच न्यायालय में नहीं, न्यायालय द्वारा नहीं की जा सकती है। मंत्रिपरिषद में मंत्रियों को कुल संख्या प्रधानमंत्री को सम्मिलित करते हुए लोकसभा के कुल सदस्यों को, जो सदस्य हैं लोकसभा के कुल सदस्यों की जो संख्या है उसका 15% से अधिक नहीं होगी। कहने का मतलब है मंत्री जो बनेंगे, जो मिनिस्टर्स बनेंगे, जितने भी क्या कहते हैं चुन के आए हैं लोकसभा के जो सदस्य हैं, तो कुल सदस्य जितने भी हैं तो उसके 15% से अधिक नहीं होगी। टोटल जो हैं उसमें से 15% ही प्रधानमंत्री सॉरी मंत्री चुने जाएंगे, वो प्रधानमंत्री ही चुनेगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो मैंने आपको बताई है। राष्ट्रपति तथा मंत्रिपरिषद के मध्य संपर्क सूत्र भी वही है, मंत्रिपरिषद का प्रधान प्रवक्ता भी वही है और वह परिषद के नाम से लड़ी जाने वाली संसदीय बहसों का नेतृत्व करता है। तो एक तरह से लीडरशिप भी उसके हाथ में होती है, प्रधानमंत्री के हाथ में। संसद में मंत्रिपरिषद के पक्ष में लड़ी जा रही बहस में वह भाग ले सकता है, मंत्रीगण के मध्य समन्वय भी करता है, सामंजस्य करता है और वह किसी भी मंत्रालय से कोई भी सूचना मंगवा सकता है। इन सब कारणों के चलते प्रधानमंत्री को भारत का सबसे महत्वपूर्ण राजनीतिक व्यक्तित्व माना जाता है। इस और इसमें आगे दोस्तों बढ़ते हुए मैं आपको इंपॉर्टेंट बातें बताना चाहूँगा। मंत्री राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद धारण करेंगे, मतलब कि on the pleasure of the president, मतलब प्रेसिडेंट के प्रसाद पर्यंत, मतलब प्रेसिडेंट का उन पर हाथ रहेगा, आशीर्वाद रहेगा प्रसाद पर्यंत, तो वो तब तक मंत्री बने रहेंगे। और इम्पॉर्टेंट बात जो है, आर्टिकल 75 का सब क्लॉज ये टू है जो कहता है प्रसाद पर्यंत तक बने रहेंगे, और सब क्लॉज थ्री है कहता है कि मंत्री परिषद जो होगी, कैबिनेट जो होगी पूरी, लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होगी, मतलब कलेक्टिवली रेस्पॉन्सिबल होगी, अकाउंटेबल होगी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पिचहत्तर तीन में आता है, सब क्लॉज थ्री में, इसको आपको याद रखना है। आगे इसमें मैं बताना चाहूँगा दोस्तों, जो इम्पोर्टेंट बात है वो आ जाती है, प्रधानमंत्री बनने के लिए संसद की सदस्यता आवश्यक नहीं है। ये इम्पोर्टेंट बात है, प्रधानमंत्री के लिए संसद की सदस्यता आवश्यक नहीं है, लेकिन उस व्यक्ति को छः माह के अंदर संसद का सदस्य जो है बनना होगा, मतलब उसे छः माह के अंदर अंदर सदस्यता प्राप्त करनी होगी। पहले अगर वो नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब वो बन जाता है तो उसे छः माह के अंदर अंदर सदस्यता प्राप्त करनी होगी, जो बहुत इजी होता है। प्रधानमंत्री अपने पद से त्यागपत्र भी दे सकता है तथा राष्ट्रपति उसे पदच्युत भी कर सकता है, मतलब राष्ट्रपति चाहे तो उसे हटा सकता है। लेकिन जितना ये सरल दिखता है कहने में, उतना सरल नहीं है। अभी तक भारत में किसी भी प्रधानमंत्री को ऐसे पदच्युत नहीं किया गया है, हटाया नहीं गया है। संसद द्वारा पारित वेतन व भत्ते संबंधी अधिनियम के अनुसार प्रधानमंत्री के जो वेतन प्राप्त होता है, मतलब जो वेतन भत्ते होते हैं वो प्राप्त होते हैं, जो संसद द्वारा पारित जो वेतन भत्ते अधिनियम है उसके अकॉर्डिंग इन्हें मिलते हैं। प्रधानमंत्री नीति आयोग पहले जो बना था पूर्व में योजना आयोग था, लेकिन जब से ये 2014 से ये बीजेपी सरकार आई है, नरेंद्र मोदी सरकार आई है, तब से इस योजना आयोग को नीति आयोग कर दिया गया है और प्रधानमंत्री इसका पदेन अध्यक्ष होता है, मतलब ये इसका हेड होता है, एक्स ऑफिसियो ऑफिसर होता है, ये आपको याद रखना है।
नेक्स्ट आते हैं मंत्रिपरिषद। परिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, जो मैंने आपको बता दिया था कि ये आर्टिकल जो है 75 सब क्लॉज 3, तो 75 यहाँ पर आ जाता है ये, और सब क्लॉज इसका जो 3 है वो आपको याद रखना है इसमें। हालांकि ये क्लियर नहीं हो पा रहा है दोस्तों, लेकिन इसे आपको याद रखना है 75, और यहाँ पर रखना है सब क्लॉज 3। संघ के प्रशासन या कार्य और उनसे संबंधित विधानों और सूचनाओं के प्रस्तावों से संबंधित मंत्रिपरिषद के सभी निर्णयों की सूचना राष्ट्रपति को देना प्रधानमंत्री का कर्तव्य है। मतलब जो भी संघ का प्रशासन चल रहा है और विधानों कानून को बनाना, सबकी सूचनाएं वो राष्ट्रपति को देता है। मंत्रिपरिषद कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री जो स्वतंत्र प्रभार होता है और उपमंत्री होते हैं। मंत्रिपरिषद में कौन से होते हैं? कैबिनेट मंत्री होते हैं, राज्य मंत्री होते हैं और उपमंत्री होते हैं। इंपॉर्टेंट बात है ये, आप इसे दिमाग में रखें। कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री और उपमंत्री। 2003 में इक्यानवे, इक्यानवे, नाइन्टी वन, इक्यानवे संविधान संशोधन द्वारा केंद्र तथा राज्य सरकार के मंत्रिपरिषद में सदस्यों की संख्या निचले सदन की कुल सदस्य संख्या का 15% तक की हो सकेगा। 15% ये नया अमेंडमेंट हुआ, ये मैंने आपको बता दिया इसके बारे में। आगे बढ़ते हैं इसमें दोस्तों, सिक्किम और मिजोरम जैसे राज्यों में, यहाँ देख सकते हैं आप सिक्किम और मिजोरम यहाँ, ओके, सिक्किम और मिजोरम जैसे छोटे राज्यों में जहाँ विधानसभा में सदस्यों की संख्या क्रमशः 32 है सिक्किम में और 40 है मिजोरम में, मंत्रियों की संख्या 12 रखने का प्रावधान किया गया है। ये आपको याद रखना है। तो ये दो छोटे राज्य हैं, ये मिजोरम और सिक्किम, और इसकी जो ये है ये आपको याद रखना है यहाँ पर। चलिए दोस्तों इसमें आगे बढ़ते हैं। मूल संविधान में कैबिनेट का उल्लेख नहीं किया गया था। 44वें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा अनुच्छेद 352, ये इंपॉर्टेंट है, इस शब्द की स्थापना की गई, इस शब्द को स्थान दिया गया। तो ये भी आपको याद रखना है, कैबिनेट शब्द कब आया? 352 के अकॉर्डिंग 44वें संविधान संशोधन द्वारा राज्य मंत्री मंत्रिपरिषद के दूसरी श्रेणी के मंत्री होते हैं।
जो राज्य मंत्री होते हैं मंत्रिपरिषद में दूसरी श्रेणी के होते हैं। हम यही नहीं समझ पाते हैं कि राज्य मंत्री कौन होता है, उपमंत्री कौन होता है, कैबिनेट कौन होती है। तो मंत्रिपरिषद जो कैबिनेट होती है उसमें राज्य मंत्री जो होता है वो दूसरी श्रेणी के होते हैं और राज्य मंत्री कैबिनेट के सदस्य नहीं होते हैं, ये अलग होते हैं। ओके, तो ये इंपॉर्टेंट बात है जो आपको याद रखनी है। उपमंत्री की नियुक्ति कैबिनेट मंत्री या राज्य मंत्री की सहायता के लिए की जाती है। तो ये उपमंत्री बनते हैं कैबिनेट के लिए बनते हैं या राज्य मंत्री के सपोर्ट के लिए। कैबिनेट मंत्री मंत्रिपरिषद के सदस्य होते हैं। कैबिनेट के जो मंत्री होते हैं वो मंत्री परिषद के सदस्य होते हैं। जो मेन पावरफुल है वो यही है। प्रमुख विभागों के अध्यक्ष भी होते हैं ये। संसदीय सचिव ना तो कैबिनेट के सदस्य होते हैं, जो पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी होते हैं ना तो कैबिनेट के सदस्य होते हैं और ना ही राष्ट्रपति द्वारा इनकी नियुक्ति की जाती है। ये ध्यान रखना है, इनकी नियुक्ति भी राष्ट्रपति द्वारा नहीं की जाती है, इनकी नियुक्ति स्वयं प्रधानमंत्री द्वारा की जाती है। तो यहाँ पर मैं बता दूं, इनकी जो नियुक्ति है प्रधानमंत्री द्वारा की जाती है। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी है दोस्तों? अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो Subscribe करें। अगर आप चैनल पर नए हैं बेल आइकन को दबाना ना भूलें, क्योंकि इसके करने से आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और नोटिफिकेशन मिल जाएगा तो इसका प्रोसेस ये रहेगा कि आप हमारी वीडियोस को देखेंगे, जिससे आपको काफ़ी लाभ मिलेगा आपके एग्ज़ाम में। और उसके ज़रिए आप हमें जो कमेंट करते हैं, हमें सराहना करते हैं, उससे हमें दोस्तों बहुत बल मिलता है। आपकी दो लाइनें लिखने से हमें बहुत ताकत मिलती है। तो कमेंट ज़रूर करें, उसे ज़रूर करें, भूला ना करें। आप लाइक करें, शेयर करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी जोश और इसी उमंग के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए। धन्यवाद। Thank you very much.